तो हेलो दोस्तों, एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। मैं हूं हफीज़ और आप देख रहे हैं GupShup With Hafeez। तो दोस्तों, थाला सुपरस्टार AjithKumar बड़े पर्दे पर अपना कमबैक कर रहे हैं लगभग ढाई साल के बाद, और उनकी कमबैक फिल्म है Valimai, जो आज ऑल ओवर इंडिया रिलीज हो चुकी है एंड तेलुगु और हिंदी में ये फिल्म रिलीज हुई है। और दोस्तों, इस फिल्म की बम्पर ओपनिंग और एडवांस बुकिंग को देखते हुए इसके डे वन Early Predictions काफ़ी अच्छे नंबर्स में आ रहे हैं और कई सारे ट्रेड एनालिसिस्ट इस फिल्म को लेकर अपनी अपनी प्रेडिक्शंस दे रहे हैं। और दोस्तों, ट्रेड एनालिसिस्ट रमेश बाला के अकॉर्डिंग Valimai ने सिर्फ तमिलनाडु में ही 30 करोड़ की बम्पर ओपनिंग की है और उनके ये Early Predictions हैं कि तमिलनाडु में ये film as a solo release release हुई है और इस फिल्म ने बम्पर ओपनिंग की है। और दोस्तों, फिल्म लगभग 400 स्क्रीन पर रिलीज हुई है एंड सुबह 4 बजे से ही इसके शोज स्टार्ट हो चुके थे और सुबह 4 बजे फिर 7 बजे दो शोज अर्ली ऐड हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों, उनका ये कहना है तमिलनाडु में इस फिल्म को सिर्फ वन डे एडवांटेज मिला है, क्योंकि कल फिल्म रिलीज हो रही है पवन कल्याण की भीमला नायक और उसके साथ Valimai का टफ कंपटीशन होने वाला है। और अगर बात करें भीमला नायक की तो वो भी काफ़ी बड़ी फिल्म है और उसको भी काफ़ी लंबे चौड़े स्क्रीन चाहिए और अलोन तमिलनाडु एंड तेलंगाना में वो काफ़ी नंबर्स में रिलीज़ होने वाली है और इसी के चलते Valimai को सिर्फ वन डे एडवांटेज मिला है। और दोस्तों, बात करें अगर ऑल ओवर इंडिया की तो ऑल ओवर इंडिया में भी कल दो फिल्में रिलीज़ हो रही हैं। एक तो है भीमला नायक और दूसरी है आलिया भट्ट की गंगूबाई काठियावाड़ी। और दोस्तों, नॉर्थ इंडिया में Valimai टफ कंपटीशन फेस करने वाली है अगेंस्ट गंगूबाई काठियावाड़ी, क्योंकि AjithKumar का अभी भी नॉर्थ इंडिया में इतना ज़्यादा क्रेज़ नहीं है जितना भाई अल्लू अर्जुन का और यश का हो चुका है। और दोस्तों, बात करें अगर Valimai की total all over India gross collection की तो इसके Early Predictions ये किए जा रहे हैं कि ये फिल्म ऑल ओवर इंडिया लगभग 40 करोड़ रुपए कमा सकती है। अब दोस्तों, अगर आज की ऑक्यूपेंसी के बारे में बात करें तो 94% तक के फुल डे ऑक्यूपेंसी रही है सिर्फ तमिलनाडु में। लेकिन नॉर्थ इंडिया में इसका हाल ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है, क्योंकि शाम के 6 बजे के बाद ही इसके शोज़ शुरू हुए हैं। अब कल फिल्म रिलीज़ होगी गंगूबाई काठियावाड़ी, तो ऑब्वियसली Valimai का भाई स्क्रीन्स भी कम होने वाली हैं और इसको टफ कंपटीशन भी मिलने वाला है, both from the Bheemla Nayak Hindi version and Gangubai Kathiawadi, जिसमें हमें आलिया भट्ट एंड अजय देवगन नजर आएंगे। तो ओवरऑल दोस्तों, Valimai का day one early prediction box office का ये है कि ये फिल्म लगभग 40 करोड़ के आसपास डे वन में कमा लेगी। अब दोस्तों, इसके एग्जैक्ट नंबर्स क्या होंगे ये तो हमें कल पता चलेगा और उसकी अपडेट आपको मेरे इसी चैनल पर मिल जाएगी। फिलहाल दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। Till then take care, bye bye.